ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 22 to 23 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। दरवाजे तक पहुंचा ही था कि उसके कानों में आवाज गई, यह क्या है माँ, तुमने सिर्फ धारा के लिए बादाम का हलवा बनाया था, मेरे लिए नहीं। अगर नहीं भी बनाया था तो उसके में से थोड़ा सा तो बचा लेती, शिवानी ने अपनी माँ से रूठते हुए कहा। दरअसल शिवानी मेन रोड से नहीं बल्कि शॉर्टकट लेकर आई थी और विक्रम उसे हाईवे पर देखता हुआ आया था। ये लो, अभी धारा भाभी से बड़ी बड़ी बातें कर रही थी घर में, मैं इसे क्या समझता था और यह क्या निकली, अपनी प्रेग्नेंट बहन के हिस्से का खाना खुद खाना चाहती है, विक्रम ने मन ही मन कहा। माँ धारा बनने वाली है, तू नहीं, तुझे क्यों खाना है बादाम का हलवा, नीलिमा जी ने शिवानी से कहा। अरे मैं भी तो माँ बनने वाली हूँ, शिवानी ने इतना ही कहा था कि विक्रम के पैरों तले तो जमीन खिसक गई थी। अब आगे पर तभी शिवानी ने अपनी बात को पूरा करते हुए कहा, अरे मौसी भी तो माँ जैसी होती है, तो थोड़ा सा बादाम का हलवा मेरे लिए भी बना लेती, जो सुनकर विक्रम ने चैन की सांस ली। हाँ तो मौसी बनने के लिए बादाम का हलवा खाने की कोई जरूरत नहीं होती, नीलिमा जी ने शिवानी को कहा। तो शिवानी ने भी तपाक से उनकी बात का जवाब देते हुए कहा, अरे ऐसे कैसे नहीं होती, अभी अपनी धारा को डॉक्टर ने इंडवेट कह दिया ना, तो बस इसीलिए मुझे अपना वजन बढ़ाना है ताकि जब धारा का बच्चा इस दुनिया में आए तो मैं उसका वजन उठा सकूं और उसे अपनी गोद में ले सकूं। तुम एक काम करो माँ, मेरे लिए जल्दी से कुछ ऐसा बना दो जिससे मेरा वजन टू किलो फाइव किलो नहीं नहीं सीधा टेन किलो ही बढ़ जाए, क्योंकि अब धारा की डिलीवरी में टाइम ही कितना बचा है। बेटा वजन बढ़ाने के लिए कभी कभी अपने टिफिन का खाना भी खाना पड़ता है, तेरा पूरा साफ टिफिन देखकर ही पता चल रहा है कि आज तेरा खाना तूने नहीं किसी और ने खाया है, बता बता किसको दिया आज अपना टिफिन, नीलिमा जी ने शिवानी के कान पकड़ते हुए कहा। वह मेरे स्कूल के वॉचमैन दादा को आज उनकी वाइफ की तबीयत खराब थी ना, तो वह टिफिन नहीं लाए थे, बस इसीलिए उन्हें अपना टिफिन देना पड़ा, वरना मैं पूरा खाना खुद खा लेती, शिवानी ने नीलिमा जी से कहा। और फिर कुछ सोचते हुए बोली, पर वह सिर्फ आज की बात थी, आज से शिवानी रोज जल्दी जल्दी खाना ही खाएगी। विक्रम हैरान था कि शिवानी का नेचर सबके साथ कितना कूल है, पर विक्रम के लिए वह उतनी ही खड़ूस है, बल्कि उससे कहीं ज्यादा। जहां विक्रम को देखने के बाद उसे सिर्फ गुस्सा आता है, वही औरों के साथ उसका पूरा दिन सिर्फ कॉमेडी में ही गुजरता है। अब जब शिवानी अपने घर पहुंच चुकी थी तो विक्रम उसकी या खन्ना निवास के लोगों की नज़र में आना नहीं चाहता था, इसलिए वह चुपचाप वहां से जाने लगा और खुद से बोला, विक्रम क्या चल रहा है तेरे दिमाग में जो तू शिवानी को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आया था, उसके ना मिलने पर तू इतना बेचैन क्यों था? अपने इन सवालों के जवाब तुझे जल्द से जल्द ढूंढने होंगे, क्योंकि वैसे ही वो ताइक्वांडो क्वीन शिवानी तुझसे नफरत करती है और अगर ऐसे में तेरी तरफ से भी देर हुई तो उसे कोई और ले जाएगा और फिर तू बस हाथ मलता रह जाएगा। आशुतोष जी और घर वालों की नाराजगी के बारे में जानकर विद्युत ने उन्हें मनाने की बहुत कोशिश की, पर ये बात इतनी छोटी नहीं थी जिसे आसानी से भुला दिया जाए। आशुतोष जी को तो सिर्फ विक्रम की उनकी गैर मौजूदगी में की हुई शादी को एक्सेप्ट करके अपनी पोता बहू को आशीर्वाद देना था, पर बाकी के लोग तो विद्युत का सच भी जानते थे, इसीलिए विनीता जी और अजीत जी तो विद्युत से और भी ज्यादा नाराज थे। दूसरी तरफ विद्युत जैसे ही ऑफिस से लौटकर अपने कमरे की तरफ जा रहा था, उसके कानों में कुछ गुनगुनाने की आवाज आई। वह धीरे कदमों से कमरे में इंटर हुआ तो उसने देखा धारा अपने बेबी बम्प पर हाथ फेरती हुई अपने मोबाइल पर देख देखकर बच्चे को गर्भ संस्कार के मंत्र सुना रही थी। विद्युत को ये देखकर अच्छा लगा क्योंकि वह अपने बच्चों को कितनी भी फाइनेंशियल सिक्योरिटी दे, पर जो प्यार, ममता और संस्कार एक बच्चे को सिर्फ माँ दे सकती है, इतनी टेंशन में भी धारा उसे वह सब देने की कोशिश कर रही है। धारा जब तक बच्चे को कुछ ना कुछ सुनाती रही, विद्युत भी दरवाजे पर खड़ा चुपचाप सुनता रहा। काफी देर तक बोलते रहने की वजह से धारा का गला सूखने लगा था। वह पानी लेने के लिए उठी ही थी कि तभी उसे खुद पर किसी की नजरों की तपिश महसूस हुई। उसने कमरे में नजर दौड़ाई तो देखा दरवाजे पर खड़ा विद्युत उसे ही देख रहा है। विद्युत ने जब देखा कि धारा ने उसे देख ही लिया है तो वह धारा की तरफ आते हुए बोला, धारा तुम्हें नहीं लगता हमारे बच्चे के पास ये सब कुछ जिंदगी भर के लिए होना चाहिए? तुम में और हमारा बच्चा एक हैप्पी फैमिली की तरह रह सकते हैं। आप और मैं एक साथ कभी नहीं रह सकते। मैं तो अपने बच्चे को भी आपके भरोसे कभी नहीं छोड़ती, पर ये दुनिया बड़ी अजीब है। ये बिना मन के बच्चे को तो दया की नजरों से देखते हैं, पर जिस बच्चे के बाप ने उसे छोड़ दिया हो उसे लावारिस कहती है, और मैं नहीं चाहती कि मेरे बच्चे को कोई लावारिस कहे, बस इसीलिए ये बच्चा आपको सौंपूंगी और हमेशा के लिए आपकी जिंदगी से चली जाऊंगी। धारा ने दुखी मन और गुस्से से कहा, कभी सोचा है तुम्हारी इस जिद का हमारे बच्चे पर क्या असर होगा? तुमने नहीं सोचा, पर मैं मैंने सब कुछ सोच रखा है, इसीलिए मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने देना चाहता। विद्युत ने दांत पीसते हुए धारा से कहा और उसके होठों पर होंठ रख दिए। विद्युत का यह एक्शन धारा के लिए शौक करने वाला था। हालांकि ऐसा नहीं था कि विद्युत ने धारा को आज पहली बार किस किया था, लेकिन फिर भी धारा इसके लिए तैयार नहीं थी। पर विद्युत आज धारा के साथ बहुत सॉफ्ट था। विद्युत अपनी किस के जरिए धारा को अपना प्यार, उसके लिए अपनी परवाह और धारा उसकी जिंदगी में क्या मायने रखती है जता रहा था। विद्युत की किस्में आज इतने एहसास थे कि एक पल को धारा भी अपनी नफरत भूलकर चुपचाप उसकी किस को महसूस करने लगी। धारा भी विद्युत में खोने लगी थी, लेकिन प्रेगनेंसी की वजह से जल्द ही उसे सांस लेने में दिक्कत होने लगी और वह होश में आई कि यह वह क्या कर रही थी, वह विद्युत की किस में इन्वॉल्व कैसे हो सकती है। होश में आते ही धारा विद्युत को खुद से दूर हटाने की कोशिश करने लगी। विद्युत में अपनी की ब्रेक कर दी क्योंकि वह धारा को हट नहीं करना चाहता था, पर विद्युत ने धारा के कॉलर बोन पर किस करना स्टार्ट कर दिया। विद्युत धारा के कॉलर बोन और नेट पर लगातार किस कर रहा था। काफी देर तक उसने धारा को अपने करीब महसूस किया और फिर उसके बेबी बम्प का ख्याल रखते हुए उसे हग कर लिया और उसकी गर्दन में मुंह छुपाते हुए रोमांटिक वे में बोला, ये सब क्या था धारा? क्या क्या था? छोड़िए मुझे, जाने दीजिए। धारा ने विद्युत की बाहों में कसमसाते हुए कहा, तुमने अभी अभी मुझे किस किया और अब कह रही हो कि तुम्हें जाने दूं। विद्युत ने धारा को टीच करते हुए उसे हग किए हुए ही कहा। धारा की चोरी पकड़ी जा रही थी। उसने तुरंत बात बदलते हुए कहा, हाँ तो क्या हुआ, आपको भी तो जब बच्चे को किस करना होता है तो आप मेरे जरिए उसे किस करते हैं, तो आपको अभी मैंने नहीं बल्कि बच्चे ने किस किया है। धारा ने ऐसे अनजान बनते हुए कहा जैसे अभी अभी उसने जो किया उसका मतलब भी वह नहीं जानती। मुझे जब अपने बच्चे को किस करना होता है तो मैं तुम्हारे बेबी बम्प पर किस करता हूँ और अभी अभी तुमने मुझे जिस तरह का किस किया है बच्चे वैसा नहीं करते, वैसा किस तो लवर्स और हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को करते हैं। अब यह मत कहना कि तुम्हें इतनी सी बात नहीं पता थी। विद्युत ने धारा से अलग होते हुए उसका मजाक उड़ाने के लहजे में तोंट मारते हुए कहा, क्यों नहीं पता होगी, मुझे सब पता है। हाँ तो क्या हो गया, आपको क्या लगता है सिर्फ आप ही मुझे किस कर सकते हैं? हाँ पर यह प्यार वाली किस नहीं थी, यह मेरा बदला था। जैसे आप मुझे बात बात पर किस करते हैं तो मैं आपसे उसी का बदला लिया है। धारा सीरियस होने की एक्टिंग करते हुए कहा जैसे उसने किस करके सच में विद्युत से बदला ही लिया हो। हाँ तो ऐसा थोड़ी है कि मैंने तुम्हें एक ही बार किस किया है, कई बार किया है, उसका भी बदला लो। और हमारी शादी वाली रात तो किस से बहुत ज्यादा उसका बदला तो सही समय आने पर तुम मुझसे जरूर ले लेना, पर अभी नहीं क्योंकि तुम्हारी प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेटेड है। हाँ तब तक अपना बदला लेने के लिए तुम जितना चाहो मुझे किस और हक कर सकती हो। विद्युत ने धारा को चिढ़ाते हुए कहा। धारा ने भी इरिटेट होते हुए कहा, नहीं नहीं, मुझे आपसे और कोई बदला नहीं लेना है, इतना काफ़ी है। वैसे भी मैं मेरे बच्चे की डिलीवरी होने के बाद यहाँ से जाने का प्लान कर रही हूँ, बदले का नहीं कहते हुए धारा बेड की तरफ गई और ब्लैंकेट में मुंह छुपा कर सोने की कोशिश करने लगी। अपनी प्रेगनेंसी की वजह से धारा भी बहस में ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं होती थी क्योंकि इसका सीधा असर उसके बच्चे पर पड़ता। वैसे भी उसकी प्रेगनेंसी और लाइफ दोनों कॉम्प्लिकेटेड हो चुकी थी। विद्युत भी क्लोज एट रूम की तरफ गया और वहां अपनी वार्डरोब से उसने कुछ पेपर्स निकले और उन्हें जुनून के साथ घूरता हुआ बोला, मिसेज धारा विद्युत शेखावत, तुम मुझे छोड़कर कहीं भी कभी भी नहीं जा पाओगी और जिस दिन भी तुम जाने की जिद करोगी मेरे ये पेपर्स तुम्हें रोक लेंगे, रुकना पड़ेगा तुम्हें मेरे पास। विद्युत शेखावत की ज़िंदगी में लोग आते भी उसकी मर्ज़ी से हैं और जाते भी उसी की मर्ज़ी से हैं और फिर उन पेपर्स को रोल करके अपने माथे पर टिकाते हुए उसी जुनूनी लहजे में बोला, तुम्हारी प्रेगनेंसी की वजह से मैं तुम्हें टेंशन नहीं देना चाहता, पर उसके बाद मेरे ये पेपर्स तुम्हें मेरी हर बात मानने पर मजबूर कर देंगे और तुम हमेशा हमेशा के लिए मेरी हो जाओगी, तब सिर्फ़ हमारा बच्चा ही नहीं, तुम भी हमेशा के लिए मेरी हो जाओगी। तुम तुम्हारे जिस्म, तुम्हारी रूह पर विद्युत शेखावत का हक होगा। मेरी ज़िंदगी से भले ही तुम एक गलतफहमी की वजह से जुड़ी थी, पर तुम्हें खुद से अलग होने देने की गलती अब मैं नहीं करूँगा, क्योंकि विद्युत शेखावत अपने हक को हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। कहते हुए विद्युत के चेहरे पर एक डेविल स्माइल थी। दूसरी तरफ़ सारिका के डैड ने सारिका से कहा, अपना सामान पैक कर लो, आज हम इस होटल से चेक आउट कर देंगे। पिछले सिक्स महीना से हम दिल्ली से बाहर थे और घर बंद पड़ा था, बस इसीलिए उसकी क्लीनिंग हो जाने तक मैं कुछ दिन यहाँ होटल में रुका हुआ था। अब जब हमारा घर पूरी तरह से क्लीन हो चुका है तो हम अपने घर जा रहे हैं। अपने घर शिफ्ट हो जाने के बाद मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हें और विक्रम को एक दूसरे से मिलने का ज़्यादा से ज़्यादा समय दे सकूँ, ताकि तुम दोनों के बीच बॉन्डिंग बने और मैं जल्द ही तुम दोनों की शादी करवा सकूँ। सारिका ने हड़बड़ाते हुए कहा, ओके डैड, मैं बस आधे घंटे में सारी पैकिंग कर लूँगी। महेंद्र जी की बात सुनकर सारिका के माथे पर पसीना आने लगा था, क्योंकि उसने अब तक महेंद्र जी को यह नहीं बताया था कि उसने उसे दिन विक्रम के साथ समय बिताया ही नहीं था। वह तो विद्युत के फार्म हाउस से लौटने के बाद काफी देर तक एक होटल में बैठी रही ताकि महेंद्र जी उसे पर नाराज ना हो, क्योंकि विद्युत की वाइफ की प्रेगनेंसी देखने के बाद सारिका का टूटा हुआ दिल कांच की तरह छोटे छोटे टुकड़ों में बिखर गया था और वह इतनी जल्दी अपने दिल में विद्युत की जगह विक्रम को नहीं दे पा रही थी। दूसरी तरफ़ शिवानी ने दिल्ली आने के बाद एक स्कूल में पढ़ाना शुरू कर दिया था ताकि वह अपने खर्च का बोझ तो शिवेंद्र जी पर से कम कर सके। उसके स्कूल की बस अभी अभी छुट्टी हुई थी और वह पार्किंग एरिया में अपनी स्कूटी के पास आई ही थी कि तभी उसकी नज़र थोड़ी ही दूर पर अपनी कार से टिककर खड़े विक्रम पर गई। विक्रम ने इस समय ब्लू डेनिम और व्हाइट शर्ट जिसकी बहन उसने कोहनी तक फोल्ड कर रखी थी और सनग्लासेस पहन रखे थे। विक्रम इस समय बहुत ही हैंडसम लग रहा था, इतना कि कोई भी लड़की उसे पर दिल हार जाए, पर शिवानी को तो अपनी फैमिली में हुई सारी प्रॉब्लम्स की जड़ विक्रम ही लगता था। पर शिवानी इस वक्त विक्रम के यहाँ होने की वजह नहीं जानती थी, इसीलिए उससे बेवजह झगड़ा करने की वजह शिवानी ने उसे अवॉइड करना सही समझा। विक्रम ने जैसे ही देखा कि शिवानी तो उसे नज़रअंदाज करके अपनी स्कूटी की तरफ बढ़ गई, हालांकि विक्रम को लगा था उसे देखते ही शिवानी उससे कुछ ना कुछ कहेगी या फिर झगड़ा करेगी, इसी बहाने दोनों की बात हो जाएगी, पर शिवानी तो उसके सामने से ही चली जा रही थी। हेलो शिवानी कहते हुए विक्रम ने शिवानी की तरफ अपने कदम बढ़ाए। अब तो शिवानी को पक्का यकीन हो गया कि विक्रम यहाँ उसका पीछा करते हुए ही आया है। शिवानी ने अपने दोनों हाथ फोल्ड करके एटीट्यूड से विक्रम की तरफ देखते हुए कहा, कहिए मिस्टर शेखावत, इतना फॉर्मल होने की जरूरत नहीं है शिवानी, कम ऑन, हम दोस्त हैं और रिलेटिव्स भी हैं, you can call me Vikram only, तुम मुझे सिर्फ विक्रम बुला सकती हो, विक्रम ने काफी जेंटल होते हुए कहा और अपने गॉगल्स उतारकर अपनी शर्ट में टक कर लिए। मिस्टर शेखावत, मैं आपको कुछ भी नहीं बुलाना चाहती और क्या कहा आपने, हम दोस्त हैं, ये सिर्फ आपकी गलतफहमी है ना, मैं आपकी दोस्त हूँ और रिलेटिव्स भी, हम बदकिस्मती की वजह से हैं। शिवानी ने स्कूटी में चाबी लगाते हुए विक्रम को अवॉइड करते हुए कहा। विक्रम ने शिवानी का हाथ पकड़कर उसे स्कूटी स्टार्ट करने से रोकते हुए कहा, एक मिनट शिवानी, मैं जानता हूँ पास्ट में जो कुछ भी गलत हुआ है डायरेक्टली इनडायरेक्टली उसकी वजह मैं हूँ और जब मैं अपनी गलती की पूरे दिल से माफ़ी मांग रहा हूँ तो क्या तुम मुझे माफ़ नहीं कर सकती? एक बार मुझे माफ़ करके देखो, मैं वादा करता हूँ सब कुछ ठीक कर दूंगा। क्या ठीक करोगे तुम विक्रम? वैसे तो बहुत सारी वजह हैं तुमसे नफरत करने की जिन्हें तुम जानते भी हो। आज एक और नई वजह बताती हूँ, ये स्कूल देख रहे हो जहाँ मैं एट थाउजेंड वन ओ ओ रुपये के लिए पीटी टीचर की जॉब करती हूँ। तुम जब उदयपुर में अपना मास्टर्स कंप्लीट कर रहे थे तब किसी शिवानी खन्ना नाम की लड़की ने तुम पर का इल्जाम लगाया था। I don't know वह सच था या नहीं और मुझे जानना भी नहीं है, पर एक शिवानी खन्ना थी जिसे एंट्रेंस एग्जाम में टॉप किया था, लेकिन पता है फिर भी वह एमबीए कर नहीं पाई थी। वह लड़की कोई और नहीं मैं थी विक्रम। जो लड़की एमबीए करके एक सक्सेसफुल करियर बना सकती थी वह आज एक छोटी सी नौकरी के लिए भी यहाँ वहाँ धक्के खा रही है और इन सब की वजह सिर्फ तुम हो। आज सच्चाई जानने के बाद मेरे पेरेंट्स मुझे नाराज नहीं है और हो सकता है कल को धारा की जिंदगी में भी खुशियाँ आ जाए, पर मैं मेरा क्या, मेरा तो पूरा करियर ही तुम्हारी वजह से खत्म हो गया। मेरे ख्याल से तुम समझ गए होंगे कि यह वजह काफी है तुमसे जिंदगी भर नफरत करने के लिए। शिवानी ने नाराजगी भरे स्वर में विक्रम की तरफ देखते हुए कहा। पर शिवानी जो कुछ भी हुआ विक्रम ने इतना ही कहा था कि शिवानी ने उसकी तरफ हाथ दिखाकर उसे रोकते हुए सख्त लहजे में पूछा, लिसेन, यह मेरा वर्क प्लेस है, कहीं ऐसा ना हो तुम्हारी वजह से मैं ये जॉब भी खो दूं। बाय the way तुम यहाँ आए क्यों हो विक्रम? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम मेरा पीछा कर रहे हो?
इस बात का जवाब तो विक्रम सोच के ही नहीं आया था कि अगर शिवानी ने उससे यहाँ आने की वजह पूछी तो वह क्या बताएगा। विक्रम यहाँ मेरी हेल्प करने के लिए आया है कहता हुआ नितिन विक्रम और शिवानी की तरफ आया और बोला, मैं यहाँ मॉम को रिसीव करने आया था पर मेरी कार खराब हो गई, इसीलिए मैंने अपने दोस्त विक्रम को बुला लिया। नितिन ने शिवानी को विक्रम पर गुस्सा करते देख लिया था। नितिन यहाँ अपनी माँ को रिसीव करने के लिए आया था जो कि शिवानी के ही स्कूल की प्रिंसिपल थी, पर विक्रम यहाँ क्यों आया था ये बात नितिन को अब समझ में आ रही थी। वह शिवानी को ज्यादा नहीं जानता था पर अपनी मॉम के स्कूल में पढ़ने वाले सभी टीचर से उसकी ठीक ठाक हेलो हाय हो जाया करती थी। आते जाते नितिन ने विक्रम से हाथ मिलाया और उसके बाद हेलो शिवानी कहते हुए शिवानी की तरफ अपना हाथ हैंडशेक के लिए बढ़ाया। शिवानी ने नितिन से हाथ मिलाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था, लेकिन उससे पहले ही विक्रम ने नितिन से हाथ मिला लिया और हाथ मिलाया। क्या उसने नितिन का हाथ इतने कसकर पकड़ा था कि नितिन के चेहरे के एक्सप्रेशन बदलने लगे। विक्रम ने झूठी स्माइल के साथ दांत पीसते हुए कहा, लगता है हाथ मिलाने का कुछ ज्यादा शौक है तुझे। विक्रम के बात करने और हाथ मिलाने का लहजा देखकर नितिन समझ गया था कि यह शिवानी कोई और नहीं वही लड़की है जिसे विक्रम ताइक्वांडो क्वीन कहकर बुलाता है और पसंद करता है। उसने तुरंत विक्रम से हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए कहा, शिवानी तो मेरी बहन जैसी है। विक्रम इतना सुनकर ही विक्रम के चेहरे पर जंग जीतने वाली एक मुस्कान आ गई थी और शिवानी को अपने सामने का नज़ारा देखकर यह भी समझ में आ गया था कि जरूर विक्रम या तो उसे पसंद करता है या फिर पटाने में लगा हुआ है। ये समझने के बाद शिवानी को गुस्सा तो बहुत आया विक्रम पर, लेकिन इससे पहले कि वह विक्रम से इस बारे में कोई बात करती उसके मोबाइल पर नीलिमा जी का फोन आया और वह उसे धारा के यहाँ ड्राई फ्रूट्स के लड्डू लेकर जाना है ये कहकर जल्दी घर आने के लिए कहा और शिवानी जल्द ही वहां से चली गई। शिवानी का फोन स्पीकर पर नहीं था, लेकिन फिर भी विक्रम का तो सारा ध्यान शिवानी पर ही था। फोन से आ रहे हल्के साउंड को सुनकर विक्रम समझ गया कि शिवानी कुछ ही देर में विद्युत के फार्म हाउस जाने वाली है। दूसरी तरफ धारा कब से विद्युत का इंतजार कर रही थी, क्योंकि उसने विद्युत को बताया था कि कुछ ही देर में शिवानी आने वाली है और वह उससे मिलने के लिए नीचे जाना चाहती है। विद्युत को आने में अभी टाइम था और धारा भी डॉक्टर के मना करने के बाद अपनी प्रेगनेंसी को लेकर बहुत केयरफुल हो गई थी, इसीलिए वह खुद नीचे नहीं जा रही थी। थोड़ी देर बाद शिवानी लड्डू लेकर विद्युत के फार्म हाउस पहुंच चुकी थी। यहां आने के बाद शिवानी को नीला से पता चला कि धारा अभी नीचे नहीं आ सकती क्योंकि विद्युत और डॉक्टर दोनों ने उसे चलने फिरने से मना किया है। शिवानी को भी अपनी बहन की हेल्थ का ख्याल था। उसने घर से लाया हुआ सामान नीला के पास ही रख दिया ताकि वह धारा को दे सके और जाने लगी क्योंकि शाम भी हो रही थी।
शिवानी हॉल में आई थी कि तभी बाहर से आता हुआ खुद में ही खोया हुआ विक्रम उससे टकरा गया और दोनों नीचे गिर गए। गिरने की वजह से दोनों के होंठ आपस में टच हो गए थे, जिस वजह से उनके बीच एक्सीडेंटल किस हो गई थी। पर यह किस सिर्फ शिवानी के लिए एक्सीडेंटल थी, विक्रम तो किस को एंजॉय भी करने लगा था। शिवानी के करीब आकर विक्रम ये भूल चुका था कि उन दोनों के बीच अभी बहुत सी बातें होनी बाकी है। विक्रम शिवानी के ऊपर था और वह शिवानी के होठों को सॉफ्टली चूम रहा था। शिवानी विक्रम को हटाने की कोशिश कर रही थी, पर विक्रम सब कुछ भूलकर अपनी किस को पैशनेट करने में लगा हुआ था। शिवानी ने अपनी पूरी ताकत इकट्ठा करके विक्रम को धक्का दिया और गुस्से और नफरत से उसकी तरफ देखते हुए बोली, लगता है तुम्हें लड़कियों के ऊपर चढ़ने का कुछ ज्यादा ही शौक है। उस दिन भी जब मैं यहाँ आई तुम किसी लड़की के ऊपर थे का इल्जाम लगने के बाद भी तुम नहीं सुधरे। अब तो मैं श्योर हूँ कि पक्का वह इल्जाम झूठा नहीं था और आज मेरे साथ यह घटिया हरकत हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मुझे हाथ लगाने की। विक्रम समझ गया कि अब झूठ बोलने या हिचकिचाने से काम नहीं चलेगा। उसने शिवानी को उसके कंधों से पकड़ा और गहरी सांस लेते हुए पूरी शिद्दत के साथ कहा, लिसन शिवानी, मुझे खुद ये बात समझने में बहुत वक्त लगा है, पर अब जब मैं समझ गया हूँ तो तुमसे छुपाना नहीं चाहता। और फिर अपने एक एक शब्द पर जोर देते हुए बोला, I love you Shivani, I love you from the bottom of my heart. Shivani जो कब से विक्रम की पकड़ से छूटने की कोशिश कर रही थी, विक्रम के मुंह से यह सुनने के बाद कि वह उससे प्यार करता है, शिवानी के गुस्से का ठिकाना ही नहीं रहा कि जिस इंसान से वह अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा नफरत करती है वही उसे अपना प्यार कन्फेस कर रहा है। शिवानी ने जैसे तैसे खुद को विक्रम की पकड़ से छुड़ाया और उसे एक जोरदार थप्पड़ मारते हुए बोली, how dare you Vikram, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे। शिवानी ने इतना ही कहा था कि हॉल में एक रौबदार आवाज गूंज उठी और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे भाई पर हाथ उठाने की। पहली बार मैंने तुम्हें लड़की समझकर जाने दिया, पर अब नहीं शिवानी, तुम्हारी बदतमीजी बहुत हो चुकी। कहते हुए विद्युत शिवानी को घूरते हुए उसके पास आया और गुस्से से उसकी तरफ देखते हुए जोर से चिल्लाया, गार्ड्स गार्ड्स, इस लड़की को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल दो और ध्यान रखना यह आज के बाद इस घर के अंदर नहीं आनी चाहिए। गुस्सा तो आज विक्रम को भी शिवानी पर बहुत आया था, पर वह विद्युत के गुस्से के साथ अपने गुस्से को जोड़कर विद्युत के गुस्से को दुगना नहीं करना चाहता था। विद्युत की तरफ देखते हुए कहा, भाई इसमें शिवानी की कोई गलती नहीं है, जो कुछ भी हुआ वह मेरी वजह से। विक्रम ने इतना ही कहा था कि विद्युत ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, तू बीच में मत बोल विक्रम, आज इसने दोबारा तुझ पर हाथ उठाया है, इससे पहले कि इस लड़की की हिम्मत और बड़े इसे सबक सिखाना जरूरी है। दरअसल विद्युत तभी आया था जब शिवानी ने विक्रम को थप्पड़ मारा था, इसलिए शिवानी विक्रम पर उसे किस करने और प्रपोज करने के लिए गुस्सा कर रही है, ये बात विद्युत को नहीं पता थी।
Excuse me mister Vidyut Shekhawat, मैं यहाँ तुमसे या तुम्हारे भाई से मिलने नहीं आती हूँ, मैं यहाँ अपनी बहन से मिलने आती हूँ और उसे अपनी माँ के हाथ का बना हुआ खाना देने, और तुम मुझे यहाँ आने से नहीं रोक सकते। शिवानी ने गुस्से से दांत पीसते हुए विद्युत की तरफ देखकर कहा। शिवानी खन्ना, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ही घर में खड़े होकर मेरे भाई को थप्पड़ मारने की और मुझसे विद्युत शेखावत से ऊंची आवाज में बात करने की? अभी भी कह रहा हूँ, चली जाओ यहाँ से और दोबारा कभी मत आना, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसी कोई पनिशमेंट देना नहीं चाहता जिससे धारा हट हो, पर अगली बार तुम मेरी नजरों के सामने आई तो चाह कर भी तुम्हें पनिशमेंट देने से खुद को रोक नहीं पाऊंगा। विद्युत ने भी गुस्से से दांत पीसते हुए शिवानी की तरफ फिंगर पॉइंट करते हुए कहा। विक्रम चाह कर भी विद्युत और शिवानी के बीच हो रही बहस को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। तुम अपने भाई का बदला लेने के लिए किसी लड़की से एक रात की शादी कर सकते तो मैं अपनी सीधी सादी बहन से मिलने आने के लिए थोड़ी हिम्मत तो दिखा ही सकती हूँ। तुम दोनों को जो करना है करो, मैं यहाँ धारा से मिलने आती रहूंगी। मैं वैसे भी यहाँ अपनी जिंदगी दाव पर लगाकर ही आती हूँ, क्योंकि तुम्हारे भाई पर पहले से का इल्जाम है और तुम विद्युत शेखावत, तुम तो मेरी बहन का कर ही चुके हो। शिवानी ने इतना ही कहा था कि वहाँ आवाज आई, शिवानी चली जा यहाँ से। यह शब्द धारा ने कहे थे, जो कि बाहर झगड़े की आवाज सुनकर अपने कमरे से बाहर आई, पर नीचे का माहौल देखकर वह तुरंत लिफ्ट से हॉल में आ गई थी। लेकिन धारा, मैं सिर्फ यहाँ तेरे लिए, शिवानी ने इतना ही कहा था कि धारा ने उस पर गुस्सा करते हुए कहा, मेरे लिए क्या शिवानी, मैं बस इतना कह रही हूँ कि आज के बाद तू यहाँ नहीं आएगी, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर तू मुझे और मेरे बच्चे को ठीक देखना चाहती है तो चली जा यहाँ से, और दोबारा यहाँ आने से पहले ये जरूर ध्यान रखना कि तुझे यहाँ देखकर मुझे गुस्सा आएगा और मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, जो मेरे और मेरे बच्चे के लिए रिस्की है। धारा बस शिवानी को विद्युत की नजरों से हटाना चाहती थी और नहीं चाहती थी कि शिवानी दोबारा विद्युत के सामने आए या उससे बहस करे। विद्युत भी धारा को शिवानी को यहाँ आने से मना करने वाली बात से एग्री था, क्योंकि उसे भी शिवानी पर बहुत गुस्सा आ रहा था। धारा की बात सुनकर शिवानी की आंखों में आंसू आ गए थे। वह अपनी आंखों में आंसू लिए एकटक धारा की तरफ देख रही थी। कुछ देर बाद उसने अपने आंसू पोंछे और गुस्से भरी नजर से विक्रम की तरफ देखते हुए वहां से जाने लगी। विद्युत ने धारा को अपनी बाहों में उठाया और लेकर अपने कमरे की तरफ चला गया। विद्युत के जाते ही विक्रम भी शिवानी के पीछे पीछे गया। शिवानी जो कि अपनी स्कूटी की तरफ पहुंचने ही वाली थी, विक्रम ने उसका हाथ पकड़ा और गुस्से से उसे खींचते हुए अपनी कार तक ले गया। शिवानी मना करती रही और बार बार बोलती रही, विक्रम ये क्या कर रहे हो, छोड़ो मुझे जाने दो। अपने गुस्से और अकड़ में सब कुछ बर्बाद करना चाहती हो ना, आज मैं तुम्हारा काम ही आसान कर दूंगा, क्योंकि आज मैं ही सब कुछ बर्बाद कर दूंगा, चलो मेरे साथ। कहते हुए विक्रम ने कार का दरवाजा खोला और शिवानी को पैसेंजर सीट में धकेलकर खुद उसके बगल में बैठ गया और ड्राइवर को कार ड्राइव करने की कहकर एक बटन प्रेस किया जिससे कार में पार्टीशन ऑन हो गया, जिससे आगे बैठा व्यक्ति पैसेंजर सीट में बैठे लोगों को नहीं देख सुन सकता था। शिवानी ने आज पहली बार विक्रम को इतने गुस्से में देखा था और आज विक्रम का ऑरा देखकर उसे विक्रम से डर भी लग रहा था। फिर भी शिवानी ने कपकपाते स्वर में कहा, विक्रम कहाँ ले जा रहे हो मुझे? मुझे घर जाना है और मेरी स्कूटी देखो, तुम सही नहीं कर रहे हो। विक्रम ने अपने होठों पर उंगली रखते हुए शिवानी को चुप रहने का इशारा करते हुए कहा, शश चुप, एकदम चुप। अब अगर एक भी शब्द कहा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम्हें तुम्हारे घर ही छोड़ रहा हूँ और तुम्हारी खटारा भी तुम्हारे घर फेंकवा दूंगा। मैंने तुमसे दिल खोलकर अपने प्यार का इजहार किया और तुमने हाँ या ना में जवाब देने या मुझसे वक्त मांगने की बजाय मुझ पर हाथ उठा दिया। विक्रम ने एक एक शब्द गुस्से से कहा, हाँ क्योंकि मैं तुमसे प्यार नहीं करती और ना ही कभी कर पाऊंगी, इसीलिए बंद करो अपना ये प्यार का ड्रामा। मैं तुमसे जिंदगी भर नफरत करूंगी। Vikram, I hate you, I hate you, I hate you, Shivani ने इरिटेट होते हुए विक्रम से कहा। शिवानी ने इतना ही कहा था कि विक्रम ने शिवानी का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचते हुए उसे अपनी गोद में बिठा लिया। शिवानी छटपटाते हुए विक्रम की पकड़ से छूटने की कोशिश करते हुए बोली, छोड़ो मुझे विक्रम। पर विक्रम ने शिवानी की कमर में हाथ डालते हुए उस पर अपनी पकड़ और मजबूत कर ली और उसके होठों को अपने होठों की गिरफ्त में लेते हुए उसे फोर्सफुली किस करने लगा। शिवानी लगातार विक्रम से छूटने की कोशिश कर रही थी पर विक्रम आज जैसे अपने ही कंट्रोल में नहीं था। विक्रम शिवानी के होठों को किस कम बाइट ज्यादा कर रहा था, जैसे अपनी किसी के जरिए वह शिवानी से उसके थप्पड़ और नाराजगी का बदला ले रहा हो। आज विक्रम का ये रूप देखकर शिवानी के हाथ पैर कांपने लगे थे। आज तक जो शिवानी विक्रम के सामने निडर होकर झगड़ा करती थी, आज उसे विक्रम हद से ज्यादा डरावना लग रहा था। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।